Rent agreement kya hota hai? क्यों क्यों rent agreement सिर्फ 11 महीने का ही होता है? क्या डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए rent agreement प्रिपेयर करने के लिए? आज के शो में मैं आपको बताऊंगा कि rent agreement ज्यादातर सिर्फ 11 महीने का ही क्यों होता है और rent agreement बनवाते वक्त आपको किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। Stay tuned because it's a social platform, it's my stand, it's Indian Guardian. So इस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि rent agreement kya hota hai. Rent agreement बेसिकली एक लीगल डॉक्यूमेंट होता है जो कोई भी प्रॉपर्टी रेंट पर देने से पहले लैंडलॉर्ड एंड टेनेंट के बीच होता है, जिसमें किराए की ड्यूरेशन बताई जाती है, कितने महीने तक किराए पे रहना है, कितना किराया होना चाहिए, दूसरी टर्म्स एंड कंडीशंस और टेनेंट और लैंडलॉर्ड की रिस्पॉन्सिबिलिटीज के बारे में लिखा होता है। इस शो को आगे बढ़ाने से पहले एक इंपॉर्टेंट बात आपको ये भी नोट करनी है कि हर स्टेट में रेंट लॉज अलग हैं, रेंट रेगुलेशंस अलग हैं। सो ये जो भी पॉइंट्स मैं आपको आज बताने वाला हूं ये सारे बेसिक पॉइंट्स हैं और ये हर स्टेट में कहीं ना कहीं अप्लाई हो जाते हैं। लेकिन टू बी स्पेसिफिक, अगर आप किसी स्टेट में रहते हो और वहां के लॉज के बारे में आपको स्पेसिफिकली जानना है तो ये बेसिक पॉइंट्स को आप ध्यान में रख के उस स्टेट का लॉ जब आप पढ़ेंगे तो आपको ये सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी और आप सॉर्ट आउट भी कर पाओगे कि मेरे इन कुछ पॉइंट्स में से कौन से पॉइंट्स आपकी स्टेट में एप्लीकेबल हैं और कौन से पॉइंट्स आपकी स्टेट में एप्लीकेबल नहीं है। नंबर वन, rent agreement हमेशा रिटर्न फॉर्म में होना चाहिए, मतलब एक प्रॉपर पेपर पे वो रिटर्न में होना चाहिए, ओरली rent agreement नहीं चलता। नंबर टू, rent agreement के साथ जितनी भी उसकी स्टैम्प ड्यूटी बनती है वो पेड होनी चाहिए। नंबर थ्री, rent agreement पर लैंडलॉर्ड जो मकान मालिक है एंड टेनेंट जो किराएदार है, दोनों के ही सिग्नेचर होने चाहिए और दोनों के पास सिग्नेचर के बाद rent agreement की एक एक कॉपी ऑब्वियसली होनी चाहिए। नंबर फोर, rent agreement कौन सी डेट को बनाया गया है और उसके अंदर कितना टर्म है, मतलब टेनेंसी पीरियड कितना है, कितने महीनों के लिए या कितने साल के लिए, कितने टाइम के लिए आपको जो घर है वो रेंट पे मिला है, वो भी उसमें क्लियरली मेंशन होना चाहिए। नंबर फाइव, rent agreement के साथ लैंडलॉर्ड एंड टेनेंट दोनों की ही आधार कार्ड की एक एक कॉपी अटैच होनी चाहिए। नंबर सिक्स, rent agreement के लिए दो विटनेस भी जरूरी है, but the rest depend on the law of that state in which the property is located. Number seven, rent agreement में लैंडलॉर्ड की जो प्रॉपर्टी वो रेंट पे दे रहे हैं उसका पूरा एड्रेस मेंशन होना चाहिए। नंबर एट, जो प्रॉपर्टी रेंट पर दे रहा है, that mean जो मकान मालिक है, जो लैंडलॉर्ड है, अगर वो किसी और घर में रहता है और जो प्रॉपर्टी वो किराए पर दे रहे हैं वो कोई और है, तो जिस प्रॉपर्टी में मकान मालिक इस वक्त रहता है, जो प्रेजेंट प्रॉपर्टी है, उस प्रॉपर्टी का एड्रेस भी rent agreement में मेंशन होना चाहिए। अगर लैंडलॉर्ड मतलब मकान मालिक आपको जो घर किराए पर दे रहे हैं उस घर के अंदर वो कोई काम कराते हैं, कोई आपको फैसिलिटी देते हैं like semi furnished, fully furnished या किसी भी तरह की और फैसिलिटी देते हैं, फिटिंग्स, फर्नीचर्स, तो वो चीज़ भी आपके rent agreement में मेंशन होनी चाहिए ताकि बाद में जब आपका एग्रीमेंट ओवर हो या एग्रीमेंट के बीच में ही, ड्यूरेशन में ही कोई लीगल डिस्प्यूट अराइज ना हो। किराएदार है, जो टेनेंट है, वो हमेशा जब भी किराए पर कोई मकान लेता है, हाउस लेता है रेंट पे, तो उसको एक सिक्योरिटी मनी देनी होती है। Fifty thousand, one lakh, two lakh, जितना भी सिक्योरिटी आपका अमाउंट होता है, उस अमाउंट को आपको अपने rent agreement में लिखवाना है। क्योंकि कई लोग ये गलती कर देते हैं कि rent agreement में उनको जो लैंडलॉर्ड है वो बोलते हैं कि जी आप हाफ अमाउंट लिखवाइए, भरोसे वाली बात जो होती है, तो उसमें इंसान मर जाता है। फिर आपको अपना अमाउंट पूरा लिखवाना है और अगर आप कोई डिफॉल्ट नहीं करते हो अपना टेनेंसी पीरियड के दौरान, तो वो अमाउंट आपका रिफंडेबल होता है, आपको वापस मिलता है। पेनल्टी फॉर लेट पेमेंट, आपको ये भी लिखवाना चाहिए rent agreement में, अगर आप एक लैंडलॉर्ड हैं, कि पेनल्टी जो होती है अगर आप रेंट नहीं देते हो इस तारीख तक महीने की, तो कितना पेनल्टी जो होगा वो चार्ज किया जाएगा। नोटिस, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि कितने पीरियड पहले, कितने महीने पहले, कितने दिन पहले एक किराएदार को नोटिस देना होगा मकान मालिक को अगर वो घर खाली करना चाहता है, उससे पहले नहीं कर सकता। नंबर टू, और जो मकान मालिक है और वो मकान मालिक चाहता है कि उसकी किराएदार उसका घर खाली कर दें, तो कितने समय पहले जो मकान मालिक है उसको किराएदार को नोटिस देना होगा कि आप मेरा घर खाली करो विद इन these days और within one month, within two month. जो भी ये पीरियड होगा नोटिस देने का, वो आपको एग्रीमेंट में लिखवाना है। But now the question remains the same, why a rent agreement is only made for 11 months? 11 महीने का ही ज्यादातर rent agreement क्यों बनाया जाता है, 12 का क्यों नहीं बनाया जाता? तो इसका आंसर यह है कि जो भी प्रॉपर्टी डीलर्स होते हैं या कोई और जो भी इंसान है जिसको थोड़ी बहुत नॉलेज है, वो 11 महीने का rent agreement इसलिए बनवाते हैं ताकि स्टैंप ड्यूटी और दूसरे चार्जेस बचाए जा सके। Because according to section 49 of registration act, अगर कोई भी एग्रीमेंट 12 महीने या 12 महीने से ज्यादा का है तो उस एग्रीमेंट का रजिस्ट्रेशन करवाना मैंडेटरी है, जरूरी है, नेसेसरी है। तो यहीं से अब सीक्वेंस को समझते हैं, क्रोनोलॉजी समझते हैं कि अगर कोई rent agreement आपने 12 महीने या उससे ज्यादा का बनवा लिया तो अकॉर्डिंग टू रजिस्ट्रेशन एक्ट आपको उसको रजिस्टर करवाना पड़ेगा। और जब किसी rent agreement या कोई और एग्रीमेंट को रजिस्टर करवाना होता है, मैंडेटरी हो जाता है जब, तो उसके लिए रजिस्ट्रेशन फीस और स्टैंप ड्यूटी दोनों पे करनी पड़ती है। And stamp duty and registration fees are two different things. Now the second and the most important question of this show कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए आपको अगर आपको rent agreement रजिस्टर करवाना है तो। तो मेरी एक बात यहाँ पर ध्यान से सुनना कि मैं यहाँ पे रजिस्ट्रेशन की बात क्यों कर रहा हूँ, 11 महीने वाले एग्रीमेंट के जो डॉक्यूमेंट्स होंगे उनकी बात क्यों नहीं कर रहा हूँ। तो पॉइंट यहाँ पर यह है कि किसी भी डॉक्यूमेंट को जब रजिस्टर करवाना होता है तो उसकी सारी legal formalities and paper formalities पूरी करनी होती है। तो इसलिए मैं सिर्फ रजिस्ट्रेशन वाले जो डॉक्यूमेंट्स हैं उनकी बात कर रहा हूँ, और ये सेम चीज आपको 11 महीने वाले रेंट के साथ भी करनी चाहिए, क्योंकि अक्सर ये देखा गया है कि लोग सोचते हैं कि हमें इसको रजिस्टर तो करवाना नहीं है, तो क्या करते हैं, सिर्फ एक छोटा सा एग्रीमेंट बनवाते हैं, ना उसका कोई डॉक्यूमेंट होता है, उसमें कुछ भी नहीं होता, सिर्फ एक एग्रीमेंट होता है और कोई लीगल फॉर्मेलिटी उसकी होती नहीं है। और बाद में जब लीगल डिस्प्यूट अराइज होते हैं कि किराएदार खाली नहीं कर रहा है या मकान मालिक जबरदस्ती निकाल रहा है, तो वो rent agreement जो है कहीं ना कहीं वीक पड़ जाता है।
सो, इसलिए मैं rent agreement का रजिस्ट्रेशन आपको प्रॉपर अकॉर्डिंग टू लॉ बताऊंगा, अकॉर्डिंग टू जो रजिस्ट्रेशन होगा उसका, उसके हिसाब से बताऊंगा। नंबर वन, जो मकान मालिक है उसके पास प्रूफ होना चाहिए कि जो प्रॉपर्टी वो रेंट पर चढ़ा रहा है उसका उसके पास ओनरशिप प्रूफ है, मतलब एक प्रॉपर पक्का डॉक्यूमेंट जिसे कहते हैं वो है। नंबर टू, आज की डेट में आधार कार्ड को भी मैंडेटरी कर दिया गया है। सो मकान मालिक और किराएदार, लैंडलॉर्ड और टेनेंट दोनों का ही आधार कार्ड उस rent agreement में अटैच होना चाहिए। नंबर थ्री, कोई भी दूसरा आइडेंटिटी कार्ड जो कि गवर्नमेंट द्वारा इशू किया गया हो, ड्राइविंग लाइसेंस, पासपोर्ट या कोई और डॉक्यूमेंट, वो भी होना चाहिए उस rent agreement के साथ अटैच। लास्ट नंबर फोर, दो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ होनी चाहिए दोनों पार्टीज की। अगर लैंडलॉर्ड एक से ज्यादा है तो उनकी भी सबकी होनी चाहिए, किराएदार एक से ज्यादा है तो उन सबकी भी दो दो फोटोग्राफ्स होनी चाहिए। But rest it all depends on the law of that state in which the property is located. That's all.